How to find the answer of this question in just a second, आइए देखते हैं। तो यहाँ पर हमें गिवन है कि एस एन जो है वो डिनोट कर रहा है sum of n terms of an A P, और हमें इस एक्सप्रेशन की वैल्यू को फाइंड करना है और बताना है कि, कि ये किसके बराबर होगी। चार ऑप्शन मेरे को दे रखे हैं ए बी सी डी। अब इस क्वेश्चन, इस तरह के क्वेश्चंस में आपको क्या करना होता है, सबसे जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो यहाँ पे उन्होंने कहा है A P, but no specific A P is given to you. तो हम क्या करेंगे, हम कोई भी A.P. कंसीडर करेंगे, और कोई भी से मेरा मतलब है यहाँ पर मैंने दो A.P. आपको गिवन है, एक है हमारी master A.P. that is counting numbers, और दूसरी है हमारी golden A.P. that is a constant A.P. आप इन दोनों में से कोई भी एक A.P. चूज़ करो, ठीक है। आपको कोई अदर A.P. सोचने की ज़रूरत नहीं, आप इन दोनों में से कोई भी एक A.P. चूज़ करो, आपका जो आंसर है वो विद इन सेकेंड्स आ जाएगा। दूसरी चीज़, जो क्वेश्चन और जो जो ऑप्शंस है वो दोनों एन की टर्म्स में है, बट मैं एन की टर्म्स में सॉल्व ना कर, सॉल्व करने की बजाय मैं क्या करूँगा, मैं एन की एक वैल्यू एज्यूम कर लेता हूँ। यहाँ पर इस केस में एन की जो वैल्यू मैंने एज्यूम करी है वो है n is equal to one. अब जैसी ही दो चीज़ें मैं एज्यूम करता हूँ, पहली है A.P., A.P. मैं एज्यूम कर रहा हूँ ये गोल्डन A.P. यानी कांस्टेंट A.P., और दूसरी है n is equal to one. तो जैसे ही मैं n is equal to one रखूँगा, जो मेरा पर्टिकुलर ये जो एक्सप्रेशन था ये वाला, ये एक्सप्रेशन कन्वर्ट हो जाएगा इसमें, क्योंकि s की वैल्यू जैसे ही मैं वन पुट करूँगा ये हो जाएगा एस थ्री, ये हो जाएगा एस वन माइनस वन यानी ज़ीरो, ये हो जाएगा एस टू और ये हो जाएगा एस वन। तो ये मेरा कन्वर्ट हो गया इसमें। तो अब सम एस थ्री का मतलब क्या है कि sum of first three terms of an A P. A P मेरी क्या है वन वन वन, इसके पहले तीन टर्म्स का सम क्या होगा वन प्लस वन प्लस वन, किसके बराबर आएगा थ्री के। Sum of zero terms, sum of zero terms कितना आएगा जीरो ही आएगा। Sum of zero terms, zero terms होते का मतलब क्या है zero. Sum of two terms, sum of two terms कितना आएगा one plus one is equal to two, और सम ऑफ वन टर्म्स क्या होगा वन ही होगा। तो जैसे ही मैं इसको सॉल्व करूँगा आंसर क्या आ जाएगा three minus zero divided by two minus zero two minus one, तो मेरा आंसर क्या आ जाएगा थ्री। अब ऑप्शंस केस में एन में मैं ऑप्शंस में भी एन की वैल्यू वन पुट करूँगा, तो जैसे ही मैं ऑप्शन ए में एन की वैल्यू वन पुट करूँगा जो मेरा आंसर है वो क्या आ जाएगा वन आ जाएगा। बट मेरा जो आंसर है, मेरा आंसर क्या आना चाहिए, मेरा आंसर थ्री आना चाहिए। जब मैं बी में ऑप्शन में पुट करता हूँ तो आंसर क्या आता है टू टाइम्स वन प्लस वन, उस केस में मेरा आंसर आ जाता है थ्री, जो कि मेरा रिक्वायर्ड आंसर है। मैं अगर ऑप्शन सी की बात करूँ तो अगर मैं सी में वन, वन पुट करूँगा तो ये किसके बराबर आ जाएगा टू के बराबर आ जाएगा, और डी में अगर पुट करूँगा तो ये हाफ के बराबर आ जाएगा। तो मेरा आंसर क्या है, मेरा आंसर जो मेरा करेक्ट आंसर है, मेरा आंसर है ऑप्शन नंबर बी, मेरा करेक्ट आंसर है।
तो आपने देखा कि कितनी आसानी से बिना किसी मेहनत के हम आंसर पे पहुंच गए। और A.P के जो क्वेश्चंस हैं, इस तरह के क्वेश्चन आपको डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स में पक्का देखने को मिलेंगे। और इस तरीके से using this, this technique you can solve any question of A.P in just a second. So if you find the video informative, please subscribe to our channel and share it with your friends. Thank you very much.